क्वेश्चन नंबर 27 ये आपसे बोल रहा है अगर इस एपी को मैं कॉन्टिन्यूएशन में लेते चला तो जो 210 होगा वो कौन से नंबर पे आएगा, कौन से नंबर पे आएगा ये आपको देखना है। तो मैंने आपको क्लास में भी बताया है, आपको जिस भी चीज़ के लिए आंसर पूछा जाता है, जैसे उसने बोला 210 आएगा या नहीं आएगा, तो हम इसी को nth टर्म बना लेते हैं क्योंकि उसने बोला है विच टर्म, तो कौन सी टर्म है जो 210 में देगी, तो मैं एज्यूम करता हूँ nth टर्म है जो 210 देगी। तो nth टर्म को अगर मैंने 210 ले लिया तो nth टर्म का आंसर तो आपको पता है a plus n minus one into D होता है। अब nth टर्म अगर आपकी 210 है तो a का वैल्यू आपको पता है यहाँ 21 है, ये n माइनस वन है और डिफरेंस भी आपका यहाँ 21 ही है। अब आप नोटिस करो तो ये हो जाएगा 210, this is your 21 plus 21n minus का 21 माइनस 21 से 21 गया तो 210 जो है वो 21n के इक्वल हो गया। ये 10 की टेबल है तो n का जो आंसर आया है वो है 10, है ना। तो क्लियरली, क्लियरली यहाँ पे क्या आपको बताने की नीड नहीं पड़ेगी मुझे, जो आपकी टेंथ टर्म होगी, जो आपकी टेंथ टर्म होगी इस एपी की, उसी का जो आंसर है वो 210 आएगा, ठीक है। अब आप सोचोगे ये क्वेश्चंस हम क्यों कर रहे हैं, बिकॉज ये सारे CBSE में पूछे जा चुके हैं, इजी हैं बट करने तो हैं हमें एनी हाउ, इसलिए we are doing them. Thank you.